कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका निवृत कर साइस यूडूब चैनल पर आज के इस वीडियो में हमदेखने वाले हैं नध्यूं के किनारे प्रमुक इस्तित सहरों के बारे में परिछाओं में इसे पुरस्ण आते रहते हैं कुछ प्रसंद जो प्रमपराकत वनको त सबसे अच्छा तरीका यही है कि एक मैप के जरीए सहरों को सबसे पहले सभी देशों की राजधानी आपको याद होनी चाहिए राजधानी याद होगी तो एक तो किलिर हो जाएगा कि किस कॉंटिनेंट में कौन सा देश इस तरह जो एक्जाम में पूछा गया है दूसरी बा बनाया है तो आप इस मैप इस तरीके से आप पढ़ेंगे तो आप तयार कर लेंगे वरना ट्रिका आप रटके रही है बहुसारी ट्रिक्शा आपको आपको गूगल पर यूट्यू पर बहुत सब्सक्से होता करै कि जो मैटर हो सको याद रखो उसके बाद एक इक किजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा तो आएब एक श्रुवात करते हैं नदीओ किनारे इसने प्रमु के बारे में तो श्रुवात में उत्र मेरी की चेतर से करूंगा आईए देखते हैं सबसे पहले हम देखेंगे करनेडा के चेतर में करनेडा की राजदानी जैसे उटावा है उटावा किस नदी के किनारे इस्तिते उटावा सेंट लॉरेंस सेंट लॉरेंस नदी उंटेरियो जील से निकलती है सेंट लॉरेंस नदी या सबसे बड़ी मक्का की मंडी भी यह से विश्चु इस तरवे याद रखेगा फिर आएंगे हम देखेंगे मद्मिर की देख है जिसका नाम है निकारा गुआ जिसकी राधानी क्या है मनगुआ यह सेंच जुआन नदी के किनारे पर इस्तित है याद रखेंगे यूरोप में यूरोप में बहुत सारी चोटी चोटी नदियां से प्रमीक सेरी सीटियों इनसे परिच्छाओं में जो और इंसे प्रस्न पूछए जाते रहे हैं तो आई से देखेंगे यह बात करो तो डूंदी जाना जाता है जूट उत्रों के और जो Scotland का डुंडी है ये इस्तित है टे नदी के किनारे है किस नदी के किनारे है टे नदी याद रखेगा डुंडी टे नदी फिर लंदन को हम देखेंगे तो टेम्स नदी के किनारे है लंदन किस नदी के किनारे है तेम्स नदी के किनारे है फिर हम देखेंगे Paris पेरिस जो तो पुर्टगाल की राजधानी लिजबन है और मेड्रिट जो है वो मेजनसस नदी के किनारे है मेड्रिट जो इस्पेन की राजधानी है मैसे टो के पठार परिश्थेत है तो किस नदी किनारे है मेजनसस नदी किनारे है फिर रोम को हम देखें के रोम जो है वो टाइबर न राजधानिया वारसा किस नदी किनारे इस्थीत कि विस्चुरीला नदी के किनारे इस्थित है इसोती में अपर देखेंगे तो कुछ राजधानियां विस्थित हैं तो जो चार राजधनि के प्रमुक रूप से इस्तित रहे निएक जो hire नदी किसी नदी किनारे पर इस्तित राजधनियों की बात करूं तो सबसे पहले पॉरू कि यहाँ गात पर राज़ानी पड़ेगी आस्ट्रिया की राज़ानी वियना उसके बाद में आप देखेंगे तो यहां पर पड़ेगी बुड़ा पेस्ट राज़ानी जो हंगरी की राज़ानी है हंगरी और यह है आस्ट्रिया और उसके रिखेंगे तो लिखा हुआ बिल्ग्रेट जो राजधानी है वियना की वियना की राजधानी बिल्ग्रेट है उसके आगे जब देखेंगे तो आपको दिखेगा बुखारेश्ट जो राजधानी है रोमानिया की तो ये चार राजधानी है बेना बुड़ापेश् को पहले थी आप देखेंगे जो युक्रेन था वो पहले था सोवियत संग का हिशा था लेकिन जब सभेशंग टूट गया तो टूटने के बाद में क्या हुआ ये अलग हो गया यूक्रेन तो ये यूक्रेन की राधानी है क्यों जो नीपर नदी के किनारे है नीपर नदी के बात बताते हैं ये किसमी गिरती है बलैक सी में गिरती है बलैक सी में गिरती है नीपर नदी है इधर डेनियूम नदी भी गिरती थी और डाउन नदी भी है इस सब इसी नेति कि नीश topics नीशी की। चुड़ान के नी लदी किनारे में भेते लगोट। जो साउथ चुडान की राज़ानी है जो नीन लदी और नीली नीन लदी और सफेद नीन लदी के मिलान इस्तल पर इस्तितत जूबा फिर अदिस अबाबा जो राज़ानी है इथोपिया की कहवा की आद भूमी के नाम से जाना जाता है इथोपिया इसकी राज़ानी अदिस वावा इसी थे अवास में दिके किनारे पर फिर हम बात करेंगे किगाली रमांडा की राजधानी किगाली किगली संब्योता विए पर्यावड से लेटर उसको भी आप याद रखें यह रुगांग वा नदी के किनारे हैं मासको मस्कावा ब्रंभोस मिसाईल आप देखें जो रूस और भारत की संयूप तुरूप से तो इसका नाम पढ़ता है आप देखेंगे ब्रह्मपुत्र उसका नदी के नाम पर इसका नाम रखा गया है तो यह देखते हैं एसीया में एसीया में बहुत सारी नदियां है तो यह देखते हैं सब्सक्राइब देखेंगे टिग्रिस तो इक प्रस में बहुत बार पूछे जाता टिग्रिस किस नदी की किनारे इस्तित है बगदा टिग्रिस लेकिन अगाज मैं बात करूं अगर जमें दजला बोल दू तब दी गलत नहीं होगा दजला और फरात नदिय नदी के किनारे पकिस्तान का लाहर पर ओर और शर् famille बात करूं तो यह सद्धु के किनारे पर नदी के रसदेग् तो अब आता है bunga बैंक़क की बात कुर्दं मेनाम अदी के किनारे जो थाएलेंड की राजञी है और यह रंगोनी कहां पहां पर मैंमार में में जखा स्कॉ के गविए मांदू को भाग मती किनारे पर इस थे तूचिंग को यांग ठीज भाग में चीन अवक्रामुक सहरों में इक है और हांग कांग पर्लंदी के किनारे फ्रूब बंज यहरा नदी के किनारे से पर यह कहाँ परिस्थ मेलबन को आप देखें गी तो अस्टेलिया का प्रमुः सहर और पर्थ जो है पूछे जाते रहें और दूसरी बात मैं बता दूँ जो चार टॉपिक बचे उनको मैं आगे बता दूँगा और आगे मैं कुछ नया सोचने की कोसिस कर रहा हूं कि अगे अब क्या स्टार्ट किया तो मैं सोचना हूं आगे जो पर्यावड का इस चूटा हुआ है उसको सुरू किया जाए परेवड में कुछ सब्सक्राइब करा दिये लिए प्रयावड को कुछ सेक्टर बचे हुए उनको मैं जैसे प्रमुक आप देखेंगे संस्थाय वगर करता हूं आगे जैसे जैसे कंडिशन बनेगी मैं अगे वीडियो बनाऊंगा नहीं लेकिन सब कुछ एक बात में बता दूं कि इस किसी यूटूब चैनल मेरा है किसी का हुए सब कुछ आपके देखने के उपर निर्भर करता है जैसे आप देखेंगे उस रिकॉर्डिंग उसी को मैं आगे बनाऊंगा बाकिस आपता है करेंट अफर्ट में बनाई रहा हूं उसको बनाऊंगा ही तो मैं उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा है वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद